आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, इस वक्त का सबसे बड़ा अपडेट, बहुत बड़ी भर्ती विज्ञप्ति की जानकारी, राजस्थान कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि सीईटी के तहत आठ विभागों के तहत जो भर्ती है विज्ञप्ति सीईटी स्नातक स्तर, वो यहाँ पे विज्ञापन है जो उसका जारी किया जा चुका है। इस वक्त का बड़ा अपडेट है और इस वीडियो में तमाम इंफॉर्मेशन देंगे, यानी कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट इसके तहत आठ विभाग हैं और जिनमें करीब तीन हज़ार के आसपास पद हैं और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने इसकी भर्ती विज्ञप्ति है वो यहाँ पर जारी कर दी। आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा common eligibility test graduation level 2022 detail advertisement. तो विस्तृत जो विज्ञप्ति है वो यहाँ पर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से जारी कर दी है। किस तरीके से फॉर्म भरना है, योग्यता क्या होगी, तो सबसे पहले दोस्तों आठ विभाग हैं और ये विज्ञापन संख्या नौ है इस वर्ष का कर्मचारी चयन बोर्ड 2022 का ये नौवां विज्ञापन। सबसे पहले राजस्थान होमगार्ड अधीनस्थ सेवा प्लाटून कमांडर पोस्ट है। राजस्थान अभियांत्रिकी अधीनस्थ सिंचाई सेवा, इसमें जिलेदार पटवारी की पोस्ट है। राजस्थान अधीनस्थ लेखा सेवा, इसमें कनिष्ठ लेखाकार की पोस्ट है। इसके अलावा दोस्तों राजस्व लेखा अधीनस्थ सेवा, इसमें तहसील राजस्व लेखाकार की हैं, यानी कि अकाउंटेंट, जूनियर अकाउंटेंट की। महिला पर्यवेक्षक महिला अधिकारिता विभाग की। राजस्थान एकीकृत बाल विकास अधीनस्थ सेवा, इसमें पर्यवेक्षक की है। उप जेलर की है जो कारागार विभाग की है। और दोस्तों हम बात करें राजस्थान समाज कल्याण विभाग यानी कि छात्रावास अधीक्षक ग्रेड सेकंड की, तो ये आठ विभाग हैं और इन आठ विभागों में ये जो भर्तियां निकली हैं उनके पदनाम भी आप लोगों को बताए गए हैं। आप देखिए यहाँ पर दोस्तों, ये जो समान पात्रता परीक्षा है ये आप लोगों को देनी होगी परीक्षा और उसमें एक स्कोर कार्ड आप लोगों को मिलेगा, ठीक है। ये साल में एक बार होगी और इसमें जो स्कोर आप लोगों को मिलेगा वो एक साल तक के लिए मान्य होगा, ठीक है। तो यहाँ पर बताया गया है बोर्ड द्वारा उन समस्त अभ्यर्थियों के अंक जो कि समान पात्रता परीक्षा में उपस्थित हुए हैं उनको प्रकाशित किया जाएगा। समान पात्रता परीक्षा में कोई भी सीमित यहाँ पर अवसर नहीं है, कितने भी बार आप समान पात्रता परीक्षा दें, लेकिन आपको एक जो वैलिड स्कोर है वो यहाँ पर हासिल करना होगा। यहाँ पर बताया गया है कि समान पात्रता परीक्षा में उल्लेखित अधीनस्थ और लिपिक के वर्गीय सेवाओं के पदों पर सीधी भर्ती को शासित करने वाले किसी नियम में अंतर्विष्ट किसी बात के होते भी कोई भी व्यक्ति समान पात्रता परीक्षा स्तर में उल्लेखित पदों पर चयन के लिए लिखित परीक्षा या साक्षात्कार दोनों में उपस्थित होने का पात्र नहीं होगा, ठीक है। या वह सीटी में इतने न्यूनतम अंक जो भर्ती एजेंसी द्वारा अवधारित किए हों प्राप्त करने में असफल रहता। न्यूनतम अंक निर्धारित करते समय भर्ती एजेंसी विचार करेगी कि समान पात्रता परीक्षा में उल्लेखित स्तर पर विज्ञापित किए गए रिक्तियों की कुल संख्या के पंद्रह गुना अभ्यर्थी इस प्रकार विज्ञापित रिक्तियों के आवेदन के लिए पात्र होंगे, किंतु उक्त श्रृंखला में उन समस्त अभ्यर्थी को वही अंक प्राप्त अंक अर्जित करते हैं जो भर्ती एजेंसी द्वारा किसी निमंत्रण श्रृंखला के लिए नियत किए जाएं, तो यह समान पात्रता परीक्षा उल्लेखित पदों पर चयन के लिए संचालित लिखित परीक्षा या साक्षात्कार दोनों में प्रवेश यहाँ पे दिया जाएगा। इसमें कहा गया, ये पूरी की पूरी जो कहानी मैंने पढ़ी है इसमें बताया गया है कि जो समान पात्रता परीक्षा का जो स्कोर है उसके आधार पर आप नौकरी का दावा नहीं कर सकेंगे। जो भी भर्ती एजेंसी है, ठीक है, वो जैसे मान लीजिए पंद्रह पोस्ट हैं, ठीक है, पंद्रह के पंद्रह गुना ही ये लोग जब भर्ती निकलेगी संबंधित विभाग की, उतने ही लोग इसमें से सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, ये यहाँ पर बताया गया है। समान पात्रता परीक्षा में जो एज वगैरह है वो भी सेवा नियम में सुसंगत बताया गया है। समान पात्रता परीक्षा में उपस्थित होने से पहले आप लोगों की जो इस एलिजिबिलिटी है, योग्यता है, वो पूरी होनी चाहिए। अब सुन लीजिए, ये जो फॉर्म है वो अगर आप इन आठ विभागों की भर्तियां देखना चाहते हैं, ठीक है, एट्थ विभाग की, तो आप लोगों को सबको ये फॉर्म भरना है जो ग्रेजुएशन पास हैं किसी भी विषय से, पहली बात। दूसरी बात, इसके जो फॉर्म है ऑनलाइन के लिए विज्ञप्ति जारी हो गई है, ठीक है, तो ये यहाँ पर आप लोगों को भरना होगा। फीस वगैरह वही है, साढ़े चार सौ, साढ़े तीन सौ, ढाई सौ जो कर्मचारी चयन बोर्ड लेता आ रहा है। और अब इसमें पोस्ट देख लीजिए दोस्तों, इस कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के बाद संबंधित जो विभाग हैं ये भर्तियाँ निकालेंगे। तो प्लाटून कमांडर के तैंतालीस हो गए, ये इनकी संख्या भी इन्होंने बताई नहीं है। पटवारी के इन्होंने बता दिए दो सौ बहत्तर हैं खाली। कनिष्ठ लेखाकार, ठीक है, देखिए यहाँ पर उन्नीस सौ तेईस हैं, सबसे ज़्यादा इसी में है। तहसील राजस्व लेखाकार के एक सौ अंठानवे हैं, महिला अधिकारिता पर्यवेक्षक एक सौ छिहत्तर हैं, समेकित बाल विकास इनमें अभी मेंशन बताया नहीं है, ठीक है, और उप जेलर के उनचास हैं और छात्रावास अधीक्षक ग्रेड सेकंड के हैं तीन सौ पैंतीस। तो उनतीस सौ छियानवे ये टोटल इनका कैलकुलेशन हो जाता है, यानी कि करीब तीन हज़ार पदों पर आठ विभागों की ये भर्तियां कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के बाद संबंधित विभाग निकालेंगे। यानी कि ये भर्ती जो सीईटी है ये आप लोगों को पहले पेपर देना होगा और उसके बाद एक स्कोर कार्ड आपको मिलेगा, फिर ये जो विभाग हैं और ये जो पद का नाम है, ये जो पद हैं, इन पर भर्ती निकलेगी। तो यानी कि कहने का मतलब ये है, ये एक पहला प्रोसेस है, इसको आप प्री मान सकते हैं। उसके बाद संबंधित विभाग है वो अपनी भर्ती प्रक्रिया का जो प्रोसेस है अगला स्टेप प्रारंभ यहाँ पे करेंगे, ठीक है। विभागवार और सेवावार रिक्त पदों की संख्या में मुख्य परीक्षा के समय कमी या बढ़ोतरी की जा सकती है। यानी कि जब संबंधित विभाग ये भर्तियां निकालेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि उनतीस सौ छियानवे टोटल हैं इन पे निकले, हो सकता है छः हज़ार पे हो जाएं, इन पदों की संख्या घट सकती है या बढ़ सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया है और आप लोगों को ये फॉर्म भरना होगा और इसके लिए इस फॉर्म को भरने के बाद इसमें एक स्कोर कार्ड हासिल करने के बाद आप लोग क्या कर सकेंगे कि इन विभागों की भर्तियाँ देख सकेंगे। अब देखिए इसमें योग्यता बताई गई है महिला अधिकारिता विभाग में पर्यवेक्षक के लिए 18 से 40 वर्ष तक की उम्र आप लोगों की होनी चाहिए। किसी भी विषय से ग्रेजुएशन है तो फॉर्म भर सकते हैं। जल संसाधन विभाग में जो पटवारी है उसके लिए भी ग्रेजुएशन किसी भी विषय से हो, साथ में क्या होना चाहिए, ओ लेवल का सर्टिफिकेट, ओ लेवल का, या फिर कंप्यूटर प्रोग्रामिंग असिस्टेंट में कोपा आईटीआई का certificate, data preparation computer software DPCS course का प्रमाण पत्र, या फिर आपने कंप्यूटर में कोई भी एप्लीकेशन ले रखा हो, डिग्री डिप्लोमा कर रखा हो तो भी अप्लाई किया जा सकता है। आरएससीआईटी है तो भी कर सकते हैं। इसके अलावा बारहवीं में आपके पास कंप्यूटर एक सब्जेक्ट रहा था तो भी अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएशन मस्ट होना चाहिए। ये योग्यता है पटवारी के लिए। जल संसाधन जो विभाग है उसमें जिलेदार की जो पोस्ट है उसके लिए 18 से 40 वर्ष तक की उम्र चाहिए। किसी भी विषय से आप लोग ग्रेजुएशन हैं तो फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आती है प्लाटून कमांडर गृह रक्षा विभाग की, तो इसमें किसी भी विषय से ग्रेजुएशन है तो फॉर्म भर सकते हैं। एज इसमें 20 से 40 रहेगी। तो ये पहले एसआई का भर्ती में इसको शामिल किया जाता था, ठीक है, बाकी की उम्र 18 से 40। राजस्व मंडल तहसील राजस्व लेखाकार, इसके लिए 21 से लेके 30 साल, ठीक, 21 से लेके 40 साल तक रहेगी, यानी कि 21 वर्ष न्यूनतम और 40 वर्ष अधिकतम। अब इसमें बताया गया है जो है भारत में केंद्रीय या राज्य विधानमंडल के किसी अधिनियम द्वारा विश्वविद्यालय में से तो तीन, इसमें भी ग्रेजुएशन की डिग्री आप लोगों की होनी चाहिए, ठीक है, तो ये यहाँ पर भर सकते हैं फॉर्म। इसके अलावा लागत संक्रम लेखाकार संस्थान कोलकाता की इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण की हुई होनी चाहिए, ये इसके बारे में बताया गया है तहसील राजस्व लेखाकार के बारे में, ठीक है दोस्तों, तो ये यहाँ पर लेखाकार के बारे में बताया गया है। अब यहाँ पर कोष एवं लेखा विभाग कनिष्ठ लेखाकार, तो इनमें से कोई भी जो योग्यता है, देखिए ओ लेवल देखिए यहाँ पर बताया गया है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का बताया गया है, कंप्यूटर विज्ञान और इलेक्ट्रॉनिक्स में diploma, R S C I T, ठीक है, ये इनमें से कोई भी हो ग्रेजुएशन के साथ तो ये इसमें फॉर्म अप्लाई किया जा सकेगा, ठीक है, ये लेखाकार और कनिष्ठ लेखाकार के लिए है, तहसील राजस्व लेखाकार के लिए। अब जो कारागार विभाग है उसमें उप जेलर की पोस्ट है, 18 से 40 किसी विषय से ग्रेजुएशन हो। पर्यवेक्षक बाल विकास विभाग, इसमें भी किसी विषय से स्नातक हो, और छात्रावास अधीक्षक के लिए जो उम्र है 21 से 40 और जो है किसी भी विषय से स्नातक आप पास हों तो ही आप में इसमें आवेदन यहाँ पे किया जा सकता है। तो ये पूरी जानकारी है। ग्रेजुएशन मस्ट होना चाहिए, आरएससीआईटी होना चाहिए वो आप लोगों की तहसील राजस्व लेखाकार, कनिष्ठ लेखाकार और आप लोगों का जो है यहाँ पर पटवारी भर्ती के लिए, बाकी किसी के लिए आरएससीआईटी नहीं चाहिए, ये चीज़ ध्यान में रखें। उम्र 18 से 40 है।
प्लाटून कमांडर में 20 से 40 है, लेखाकार की जो भर्तियां हैं उनमें 21 से 40 है और छात्रावास अधीक्षक ग्रेड सेकंड है उनमें 21 से 40 है। बाकी किसी भी विषय से ग्रेजुएशन इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये सारी की सारी चीज़ें इन्होंने बताई हैं, एज बताई दी गई है और इस ऊपरी आयु सीमा में भी छूट यहाँ पर दी जाएगी, वो आप लोगों के सामने है। S C, S T, O B C, M B C, E W S उनके पाँच वर्ष की छूट है। जनरल की महिलाओं को पाँच वर्ष की छूट है। इसके अलावा अनुसूचित जाति, जनजाति, O B C, M B C, E W S महिला अभ्यर्थियों को दस साल की ऊपरी आयु सीमा में छूट, यानी कि जो अट्ठारह से चालीस या बीस से चालीस मांगी जा रही है उसमें दस और पाँच जोड़ लीजिए अगर आपकी एज कम हो रही है तो, ठीक है। अब ये देखिए बाईस तारीख से बाईस नौ से ये फॉर्म भरे जाएंगे CET Graduation level के, और इक्कीस अक्टूबर तक, दिवाली से तीन दिन पहले इक्कीस अक्टूबर तक फॉर्म भरे जा सकते हैं। इसमें एक महीना मिल रहा है। मैं चाहूँगा कि आप लोग कल से ही इसके जो फॉर्म हैं वो शुरू हो रहे हैं, भर दीजिएगा। दिवाली के आसपास लास्ट टाइम पे देख लीजिए, दिक्कत होगी, ठीक है, आप लोग फिर वंचित रह सकते हैं। तो ये है परीक्षा का आयोजन। देखिए ये देखिए समान स्नातक स्तरीय परीक्षा का आयोजन छः एक से नौ एक दो हज़ार तेईस के मध्य यहाँ पर किया जाएगा, यानी कि जनवरी महीने में जो है कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है वो रहने वाला है छः एक दो हज़ार तेईस से, और ये आप लोगों का रहेगा नौ तारीख तक, छः सात आठ नौ, चार दिन ये जो ग्रेजुएशन स्तर की परीक्षा ये कराई जाएगी। और इसमें बताया गया है कि यदि परीक्षा एक से अधिक चरणों में आयोजित की जाती है तो एक से अधिक चरण हो ही रहे हैं ऑब्वियसली, छः से लेकर नौ तक, तो नॉर्मलाइजेशन भी इसमें किया जाएगा। समानीकरण आप लोगों के सामने है और बाकी सारी चीज़ें इसमें है ही। तो ये फॉर्म है, आप भर सकते हैं, ठीक है। और ये यहाँ पर इन्होंने परीक्षा की स्कीम बताई है, जो अंक वगैरह हैं वो आप लोग देख सकते हैं। प्रश्न संख्या होगी एक सौ पचास, कुल अंक तीन सौ की होगी, तीन घंटा मिलेगा। ये देखिए क्या-क्या पूछा जाएगा। राष्ट्रीय आंदोलन विशेष बल के साथ, राजस्थान का इतिहास, राजस्थान का कला संस्कृति, साहित्य परंपरा विरासत, राजस्थान का भूगोल, ठीक है, भारत का भूगोल, राजस्थान पर विशेष बल के साथ भारतीय राजनीतिक व्यवस्था, एक कंप्यूटर का ज्ञान, हिंदी, अंग्रेजी, कंप्यूटर विज्ञान प्रौद्योगिकी, जनरल नॉलेज भी आएगा, और इसके अलावा आप लोगों का रीजनिंग भी आएगा, ठीक है, और करंट जीके आएगा। और ये यहाँ पर सभी प्रश्नों के अंक समान होंगे और नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, no negative marking, negative marking नहीं होगी इसमें, ये सबसे बड़ी बात है। और ये पाठ्यक्रम का विवरण यानी कि आंदोलन और इसमें जो पूरा पूरा कंप्लीट इन्होंने प्रोसेस बताया, इसके बारे में बाद में जानकारी देंगे आप लोगों को। फिलहाल के लिए इतना समझ लीजिए। लैंग्वेज में देखिए हिंदी अंग्रेजी में क्या-क्या आने वाला है, कंप्यूटर में क्या आने वाला है, करंट अफेयर्स में क्या आने वाला है, ठीक है, और ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। तार्किक विवेचन और मानसिक यानी कि जो आप लोगों का रीजनिंग आएगा, उसमें भी देखिए sitting arrangement, input output, number of ranking, time square, ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं ये रहने वाली हैं। तो बड़ा अपडेट है सीईटी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट को लेकर के। 6 से लेकर 9 जनवरी 2023 तक ये जो है परीक्षा आयोजित होनी है सीईटी और कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, अर्थात ये जो परीक्षा है इसको देने के बाद आप एक स्कोर कार्ड आपको मिलेगा और उस स्कोर कार्ड के साथ आप लोग इन जो 8 विभागों की भर्तियां हैं इनके लिए अप्लाई कर सकेंगे। कान खोल के फिर से सुन लीजिए, जो सीईटी में पास होगा वही पटवारी की, महिला पर्यवेक्षक की, राजस्व लेखाकार की, कनिष्ठ लेखाकार की, छात्रावास अधीक्षक की, प्लाटून कमांडर की, इनकी भर्तियों में भाग ले सकेगा। तो ये बहुत मस्ट है, बहुत ज़रूरी है कि आप सीईटी का फॉर्म भरें। सीईटी का फॉर्म नहीं भरेंगे, पटवारी की भर्ती आ जाएगी तो फॉर्म आप लोग नहीं अप्लाई कर पाएंगे। ये पहले की प्री परीक्षा है जिसमें आपको भाग लेना है और इसमें स्कोर प्राप्त करना है। इसमें स्कोर प्राप्त करेंगे तो आप लोग इन भर्तियों में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ये इस वक्त की बड़ी जानकारी दे रहे हैं। कोई भी दिक्कत हो, सम, समस्या हो, शंका हो, समाधान कुछ भी हो आप लोगों का, कमेंट ड्रॉप कर दीजिए, सभी के जवाब दूंगा। और इस विज्ञप्ति को आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया। जय हिंद दोस्तों, जय भारत। समय का ध्यान रखें और लास्ट डेट का वेट ना करें। लास्ट के वक्त दीपावली का वक्त आ जाएगा और उस टाइम पे फॉर्म भरने में आपको दिक्कत हो सकती है। हो सकता है ई मित्र बंद हो, नेट ना चले, बैंकिंग में प्रोसेस दिक्कत आ जाए, तो ये सारी की सारी समस्याएं फेस होंगी। कल से ही अपने इष्ट देव का नाम लेकर के इस भर्ती की तैयारी भी शुरू कर दें, इसका फॉर्म भी डाल दें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।